चाफार दोस्तो आज हम बात करेंगे डेली एक्टिविटीज इन इंग्लिश एट होम याँ heur रोज हम जो एक्टिविटी करते बिन में तो वह जो सारे जो जो फ्रेसे स्या सेंटिंस हम यूज़ करते इंगलिश के अंदर तो उसके बारे में आज हम डिसक्स करेंगे इस उडियो के अंदर चली शुरू करते हैं देखिए सबसे पहले जहां पर एक्जाम्पल नहां पर आई वेक अप एट 6 अम एवरी डे और गेट फ्रेश बाइश बाइश बज़े उड़ता हूं और उसके बाद में साथ बज़े तक यानि फ्रेश होकर में रेडी होता हूं इसका मतलब दूसरा जो है आई डू योगा अइडी बिट्विन 7 am एड 7.30 am यानि हर रोज में योगा जो खरता ह tack D साथ बज़े लेकर साधे साथ बज़े तक और तीस रा जो है आई ये ट मैं ब्रेक्फ Veter & याना ओलस ए व्यूवैन करता हूं और उसके बाद में एक प्पटी यानी चाय में पी तकום पादे बीन प्रेयर आफ्टर बात यानि मैं शावर या तो मैं स्नान करता हूं उसके बाद में थड़ा पूजा यानि प्रेयर भी करता हूं यानि स्नान के बाद उसके बाद में I get ready by 8.45 a.m. and go to office यानि बज़े तक मैं थयार होता हूं उसके बाद में आफिस के लिए मैं तब जाता हूं I have my lunch at 1 p.m. in office यानि मैं एक बज़े मेरा दोपेर का जो खाना है मैं एक बज़े में आफिस के अंदर ही खा लेता हूं After I have finished work I go home by 6 p.m. यानि काम के बाद में 6 बज़े घर पहुंचता हूं यानि घर लोट जाता हूं We all family members eat dinner together at 8.30 p.m. यानि हम जो सारे जो family members है पूरे सब लोग मिलकर हम जो है रात का जो खाना है यानि डिनर जो है हम लोग साड़े 8 बज़े खा लेते हैं After dinner I go little walk about 30 minutes यानि डिनर के बाद में रात को खाने के बाद में 30 minutes तक यानि 30 minutes में थोड़ा walking कर लेता हूं I usually watch the news or prime time between 9 p.m. and 10 p.m. में usually मतलब news या prime time जो भी news होगे होता वो में 9 से लेकर 10 बज़े तक में रात को देखा करता हूं The last things I do is lock the door, turn off the lights and go to bed यानि मेरा जो last काम होता दिन यानि दिन का लॉक दोर जो है लॉक करना और लाइट जो है आफ करना और इसके बाद में सोनी के लिए जाता हूं तो यह है यह जो है common phrases या common sentences for daily activities वीडियो को अंदर में फिर नए एक्जाम्पल लेक्या हूंगा अगर आप नए हो मेरे चानल पर सो प्लीज सब्सक्राइब और प्रेश दी बेल अकन फार लेटेस्ट अप्डेट्स थैंक यू फर वाचिंग